कहते हैं, वे विपत्ती की तरह आए, कहते हैं, वे प्रदूशन की तरह फैले, वे व्याधी थे ब्राहमण कहते थे, वे मलेच्छ थे वे मुसलमान थे उन्होंने अपने घोड़े सिंधु में उतारे और पुकारते रहे हिंदू, हिंदू, हिंदू बड़ी जाती को उन्होंने बड़ा नाम दिया नदी का नाम दिया वे हर गहरी और अविरल नदी को पार करना चाहते थे वे मुसल्मान थे वे मुसल्मान थे लेकिन वे भी यदि कबीर की समझदारी का सहरा लिया जाए तो हिंदू की ही तरह पैदा होते थे उनके पास बड़ी बड़ी कहानिया थी चलने की, ठहरने की, पिटिने की और मृत्यू की पृतिपक्षी के खून में घुटनों तक और अपने खून में कंधों तक विड्डूबे होते थे उनकी मुठ्यों में घोडों की लगामे और म्यानों में सब्धता के नक्षे होते थे ना, मृत्यू के लिए नहीं, वे मृत्यू के लिए युद्ध नहीं लड़ते थे वे मुसल्मान थे वे फारस से आए थे तूरान से आए समरकन, फरगना, सीस्तान से आए तुर्किस्तान से आए वे बहुत दूर से आए फिर भी वे प्रित्वी के ही कुछ हिस्सों से आए वे आए क्योंकि वे आ सकते थे वे मुसल्मान थे वे मुसल्मान थे कि या खुदा उनकी शकले आदमियों से मिलती थी हुबहु वे महत्वून परवासी थे क्योंकि उनके पास दुख की स्मृतियां थी वे घोडों के साथ सोते थे और चट्टानों पर वीरी बिखेर देते थे निर्मान के लिए वे बेजैन थे वे मुसल्मान थे यदि सच को सच की तरह कहा जाए यदि सच को सच की तरह कहा जा सकता है तो सच को सच की तरह सुना जाना चाहिए कि वे प्राय इस तरह होते थे कि प्राय पता ही नहीं लगता था कि वे मुसल्मान थे या नहीं थे वे मुसल्मान थे वे ना होते तो लखनू ना होता आधा इलाबाद ना होता मेराबे ना होती गुमबद ना होता आदाब ना होता मीर मकदूम मौमिन ना होते शवाना ना होते वे ना होते तो उपमुहदीब के संगीत को सुनने वाला खुसरो ना होता वे ना होते तो पूरे देश के गुसे से बहचेन होने वाला कभीर ना होता वे ना होते तो भारती उपमुहदीब के दुख को कहने वाला गालिब ना होता मुसल्मान ना होते तो अठारा सो सतावन ना होता वे थे तो चचा हसन थे वे थे तो पतंगों से रंगीन होते आसमान थे वे मुसल्मान थे वे मुसल्मान थे और हिंदुस्तान में थे और उनके रिष्टेदार पाकिस्तान में थे वे सोचते थे कि काश वे एक बार पाकिस्तान जा सकते वे सोचते थे और सोचकर डरते थे इम्रान खान को देखकर वे खुश होते थे वे खुश होते थे और खुश होकर डरते थे वे जितना पी एसी के सिपाही से डरते थे उतना ही राम से वे मुरादाबाद से डरते थे वे मेरट से डरते थे वे भागलपूर से डरते थे वे आकड़ते थे लेकिन डरते थे नहीं नहीं थे लेकिन अपने घर को लेकर घर में देश लेकर देश में खुद को लेकर आश्वस्त नहीं थे वे उखड़ा-उखड़ा रागद्वेश थे वे बूसलमान थे वे कि पड़ते थे वे इस लंप जड़ते थे bisa self coaching वे स्वूश्प लेकिन दमश्क उनका शहर नहीं था। वे मुसल्मान थे अरब का पिट्रोल उनका नहीं था। वे दजला का पानी नहीं यहुना का पानी पीते थे। वे मुसल्मान थे। वे मुसल्मान थे इसलिए बचके निकलते थे। वे मुसल्मान थे इसलिए कुछ कहते थे तो हिचकत देश के दाखर अखबार ये कहते थे कि मुसल्मान के कारण ही कर्फ्यू लगते हैं कर्फ्यू लगते थे और एक के बाद दूसरे हाथसे की ख़बरे आती थी उनकी ओरतें बिना दहाड मारें पचाडे खाती थी बच्चे दिवारों से चिक्के रहते थे वे मुसल्मान थे इसलिए जंग लगे तालों की तरह वे खुलते नहीं थे वे अगर पांच बार नमाज पढ़ते थे तो उससे कई गुनाज ज्यादा बार सिर्फ पटकते थे वे मुसल्मान थे वे पूछना चाहते थे कि इस लाल खिले का हम क्या करें वे पूछना चाहते थे कि इस लाल खिले का हम क्या करें वे पूछना चाहते थे कि इस हुमायों के मक्बरे का हम क्या करें हम क्या करें इस मस्जद का जिसका नाम कुवत उल इसलाम है इसलाम की ताकत है अद्रक की तरह वे बहुत कड़वे थे वे मुसल्मान थे वे सोचते थे कि कहीं और चले जाएं लेकिन नहीं जा सकते थे वे सोचते थे यहीं रह जाएं तो नहीं रह सकते थे वे आदा जिबा बकरे की तरहे तकलीफ के जटके महसूस करते थे बे मुसल्मान थे इसलिए तूफान में भसे जहाज के मुसाफरों की तरह एक दूसरे को भीचे रहते थे कुछ लोगों ने ये बहस चलाई थी कि उन्हें फेका जाए तो किस समुद्र में फेका जाए बहस ये थी कि उन्हें धकेला जाए तो किस पहार से धकेला जाए सिंधू के दक्षण में सेंकडो सालों की नागदिक्ता के बाद मित्ती के धेले नहीं देवे वे चक्तान और उन की तरह सच थे वे सिंधू और हिंदू कुश की तरह सच थे सच को जिस तरह भी समझा जा सकता है सच को जिस तरह भी समझा जा सकता है उस तरह वे सच थे वे सब्धता का अनिवार नियम थे वे मुसल्मान थे अफवा नहीं थे वे मुसल्मान थे वे मुसल्मान थे वे मुसल्मान थे फिक अविता मैंने आपको सुनाई मुझे लगा कि मुझे इस तरीके की चीजे भी कभी कभी पढ़नी चाहिए ये हमारे दोर के बड़े विलक्षन कभी देवी प्रसाद मिश्र की कविता है जो बहुत साल पहले उन्हों है लिखी थी आज सुबह मुझे कविता की याद आ गई कि मुझे लगा कि मुझे आपको सुमानी चाहिए कुछ लेगे दोस्तों जिस्पी कीजी